आज के इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu, अगर आपके मोबाइल फ़ोन के home screen में यहाँ पे डेट और time यहाँ पे नहीं देखने को मिल रहा है, अगर आपके मोबाइल फ़ोन से कुछ इस प्रकार से दोस्तों ये गायब हो गया हुआ है, तो आप इसको वापस कैसे ला सकते हैं। अगर आप भी सीखना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को ध्यान से पूरा लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ batane wala hu। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, आपने अभी तक अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं फिलहाल हमारे home screen में कहीं पे भी time शो नहीं कर रहा है और आप यहाँ पे ऊपर के साइड में देख सकते हैं time शो कर रहा है। तो यहाँ पे जो है अगर आपके मोबाइल फ़ोन में time शो नहीं कर रहा है home screen में, तो आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे जो खाली जगह देखने को मिल रहा है, आपको यहाँ पे थोड़ा देर दबा करके रखना है कुछ इस प्रकार से, और यहाँ पे आपके सामने विगेट नाम का एक जो है फोल्डर यहाँ पे खुल जाएगा। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कुछ इस प्रकार से नहीं आ रहा है तो यहाँ पे सिंपली आपको अपनी उंगली को कुछ इस प्रकार से करना है और यहाँ पे जो है आपके सामने आ जाएगा विगेट नाम का फोल्डर। सिंपली दोस्तों आपको विगेट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर से आपको क्लॉक को ढूंढना है, तो यहाँ पे ऊपर या नीचे कहीं पे भी आपको क्लॉक यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कुछ इस प्रकार से। दोस्तों यहाँ पे जो है काफ़ी सारा स्टाइल में घड़ी दिया हुआ है, आपके मोबाइल फ़ोन में काफ़ी सारा स्टाइल का घड़ी देखने को मिल जाएगा। अब इसको अगर आप home screen पे लगाना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको थोड़ा देर दबा करके रखना है और यहाँ पे जैसे आप दबा करके रखते हैं यहाँ पे home screen पे आप आ जाइएगा और यहाँ पर दोस्तों कुछ इस प्रकार से ला करके छोड़ देना है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में यहाँ पे दबा करके यहाँ पे काम नहीं कर रहा है तो यहाँ पे सिंपली जो है आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर से घड़ी पे एक मरतबा क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपका घड़ी आ जाएगा। अब ऊपर के साइड में जो आपको डन का जो है ऑप्शन देखने को मिल रहा है, सिंपली दोस्तों आपको डन वाले बटन पर क्लिक कर देना है और दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर घड़ी सेट हो जाएगा, time और डेट यहाँ पे सेट हो जाएगा। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।